जय हिंद, आप सभी का मेरे डिफेंस चैनल पे स्वागत है। आज के डिफेंस अपडेट वीडियो में हम AMCA मार्क वन और मार्क टू के इंजन के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करने वाले हैं। तो वीडियो के पहले टॉपिक में हम यह डिस्कशन करेंगे कि भारत Russian engine को क्यों यूज़ नहीं कर रहा है अपने AMCA 5.5 जनरेशन के फाइटर जेट में। इसके अलावा AMCA Mark two के लिए भी भारत को एक Jet engine की ज़रूरत है, पर भारत रशिया के बारे में क्यों नहीं सोच रहा है, इसके बारे में वीडियो के पहले पार्ट में डिस्कशन करने वाले हैं। इसके अलावा वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में हम यह डिस्कशन करने वाले हैं। तो अभी फिलहाल AMCA Mark two के लिए जो जॉइंट वेंचर करके इंजन डेवलप करना चाहती है, उनमें अभी फिलहाल तीन कंपनियाँ शामिल हैं और उनके द्वारा अलग अलग चार इंजन ऑफर किए गए हैं। तो इन चारों ही इंजन में से भारतीय वायुसेना के लिए बेस्ट ऑप्शन कौन सा हो सकता है, इसके अलावा फ्यूचर में भारतीय वायुसेना की ज़रूरतों को कौन सा इंजन बड़े ही अच्छे तरीके से फुलफिल कर सकता है, तो उसके बारे में डिटेल से डिस्कशन करने वाला हूँ। तो इन दोनों ही अपडेट के बारे में वन बाय वन डिस्कशन करेंगे। तो अगर आप मेरे डिफेंस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे डिफेंस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में जय हिंद जय भारत जरूर लिखिएगा। अगर आपको मेरा डिफेंस के रिलेटेड कंटेंट अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आपका डिफेंस के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप अपना क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, जिसका आंसर मैं अपने आने वाले वीडियो में दे दूंगा। तो आज की डिफेंस अपडेट वीडियो को शुरू करते हैं। आपने एक चीज़ ज़रूर नोटिस की होगी, तो रशिया जो अपने फाइटर जेट बनाता है उसमें उनका मेन फोकस रहता है कि एक बड़े साइज़ का फाइटर जेट डेवलप किया जाए और उसमें एक बहुत ही ताकतवर इंजन को इंस्टॉल किया जाए। तो आपने देखे होंगे सभी Russian fighter jet heavy category ही मोस्टली होते हैं। तो कई लिमिटेड ही फाइटर जेट है जो कि रशिया के द्वारा मीडियम या लाइट कैटेगरी के बनाए गए हो, पर रशिया का जो मेन फोकस रहता है वो हैवी कैटेगरी के फाइटर जेट के ऊपर ही रहता है और एक ताकतवर फाइटर जेट रशिया बनाता है। कई सारे लोगों के मन में सवाल यह उठ रहा होगा कि रशिया सिर्फ हैवी कैटेगरी के ही फाइटर जेट को क्यों डेवलप करता है और जो मेनली एक्सपोर्ट होते हैं वो लाइट से लेकर मीडियम कैटेगरी के फाइटर जेट ज़्यादा होते हैं कंपेरेटिवली हैवी कैटेगरी है, क्योंकि जो छोटी एयरफोर्सेस होती है उनका मेन फोकस लाइट कैटेगरी के फाइटर जेट रहता है। पर रशिया के केस में ऐसा है कि आप रशिया का साइज़ देखोगे तो एक बहुत ही बड़ा साइज़ है। इतने बड़े देश को कवर करने के लिए एक लाइट कैटेगरी का फाइटर जेट कभी भी सफिशिएंट नहीं रहेगा, तो एक हैवी कैटेगरी का फाइटर जेट ही इतने बड़े देश को कवर कर सकता है। इसी चीज़ के चलते रशिया हैवी कैटेगरी के फाइटर जेट ज़्यादा डेवलप करता है। अब हम अपने मुद्दे की ओर वापस आते हैं। तो भारत AMCA fighter jet के लिए रशियन इंजनों का यूज़ क्यों नहीं करना चाहता है, तो इसके पीछे एक नहीं कई सारी वजह है। तो सबसे पहले वजह के बारे में डिस्कशन कर ले। तो जब भारत और रूस मिलकर F G F A programme के ऊपर काम कर रहे थे तो उस F G F A programme में जो इंजन टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र है उसको लेकर कई सारे इशू सामने आए थे और रशिया जो इजडेलिया थर्टी इंजन डेवलप कर रहा था उसकी पूरी तरह से टेक्नोलॉजी भी ट्रांसफ़र नहीं करना चाहता था। इसी वजह से भारत ने F G F A programme को ही छोड़ दिया था। एक तरह से बात करें कि जो रशिया है वो अपनी सबसे एडवांस तरह टेक्नोलॉजी किसी अन्य देश के साथ शेयर नहीं करना चाहता है। इसके अलावा बात करें तो अगर रशिया इजडेलिया थर्टी इंजन को लेकर मान भी गया होता तब भी शायद इस चीज़ के बहुत ही कम चांसेस थे कि भारत रशिया के पास से इस इंजन को परचेज़ करे, क्योंकि आप देखोगे तो AMCA के लिए भारत को 110 से लेकर 120 किलो न्यूटन Jet Engine की ज़रूरत है और जो एच डी थर्टी इंजन है वो उससे भी ज़्यादा पावरफुल इंजन है। भारत अपने AMCA fighter jet के लिए एक ऐसा इंजन चाहता है जो कि अच्छा खासा पावर भी प्रोड्यूस करे। इसके अलावा उस इंजन का जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वह भी कम से कम रहे। उसके अलावा भारत यह चाहता है कि भारत के द्वारा जो भी इंजन सिलेक्ट किया जाए उसकी जो सर्विस लाइफ अच्छी खासी होनी चाहिए। पर रशिया के केस में आप देखोगे तो रशिया जिस किसी भी Jet Engine को डेवलप करता है तो रशिया का मेन फोकस उसके पावर के ऊपर रहता है, यानी कि रशिया ताकतवर इंजन को ही डेवलप करता है, भले ही उसके सर्विस लाइफ कम रहे या मेंटेनेंस कॉस्ट भी ज़्यादा है। तो आप Russian engine के बारे में देखोगे तो जो Russian engine होते हैं वो साइज़ में बड़े होते हैं और ज़्यादा पावरफुल होते हैं। इसके अलावा रशियन इंजनों की जो सर्विस लाइफ होती है वो वेस्टर्न इंजन के कंपैरिजन में आधी ही होती है। इसके अलावा जो Russian engine का मेंटेनेंस कॉस्ट होता है वह भी ज़्यादा होता है। तो इसी चीज़ के चलते हुए भारत के द्वारा रशियन इंजनों को AMCA fighter jet के लिए प्रीफर नहीं किया गया है। हम वीडियो की नेक्स्ट अपडेट के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। तो अभी फिलहाल तीन कंपनियां ऐसी हैं जो कि भारत के साथ ज्वाइंट वेंचर करके फाइटर जेट के इंजन को डेवलप करना चाहती है। तो सबसे पहले हम इन कंपनियों और इन कंपनियों के द्वारा दिए गए ऑफर के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। सबसे पहले कंपनी है अमेरिका की जनरल इलेक्ट्रॉनिक्स। तो उनके द्वारा F four one four I N S six engine Bharat को ऑफर किया गया है। इसके अलावा इसी इंजन को बेस करके भारत के द्वारा 110 किलो न्यूटन वाले Jet Engine को डेवलप किया जाएगा। इसके अलावा दूसरी कंपनी है फ्रांस की Safran. तो ये जो Safran कंपनी है वो अपने जो एम एटी एट इंजन है जो कि रफाल फाइटर जेट में लगा हुआ है, तो उस इंजन को बेस करके नए एक Jet Engine को डेवलप किया जाएगा AMCA के लिए। इसके अलावा तीसरी कंपनी है ब्रिटेन की Rolls Royce. तो Rolls Royce कंपनी के द्वारा भारत को एक नहीं दो दो इंजन के ऑफर दिए गए हैं। तो सबसे पहला ऑफर यह है कि भारत चाहे तो एक नए सिरे से Jet Engine को डेवलप कर सकता है AMCA fighter jet के लिए। इसके अलावा दूसरा ऑफर यह है कि अगर भारत चाहे तो जो ब्रिटेन, इटली और जापान मिलकर सिक्स जनरेशन के फाइटर Jet Engine को डेवलप कर रहे हैं उस प्रोग्राम में भारत शामिल हो सकता है। तो इन तीनों ही कंपनियों के द्वारा जो इंजन ऑफर दिए गए हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव है। इन तीनों ही कंपनियों के Jet Engine के ऑफर के बारे में सोचे तो जो ब्रिटेन का ऑफर है वही भारत के लिए बेस्ट रहने वाला है, क्योंकि ब्रिटेन भारत के लिए नए सिरे से Jet Engine को डेवलप करना चाहता है। और जो ये बाकी की दो कंपनियां हैं, अमेरिका की जीई और फ्रांस की Safran, वह अपने पुराने इंजनों को बेस करके नए Jet Engine डेवलप करना चाहती है। तो अमेरिका के ऑफर के बारे में बात करें तो अमेरिका पुराने इंजन को बेस करके एक फिफ्थ जनरेशन के इंजन को बना सकता है। फिर अपने फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट के लिए नए सिरे से Jet Engine को डेवलप क्यों किया?
तो अमेरिका एक तरह से अपने पुराने इंजनों को थोड़ा सा मॉडिफाई करके भारत को चिप करना चाहता है। वही same to same case France के साथ भी है। तो फ्रांस नए सिरे से Jet Engine को डेवलप करा है अपने सिक्स जनरेशन प्रोग्राम के लिए। तो भारत को अपना पुराना एम एटी एट engine क्यों ऑफर करा है? इसके अलावा बात करें तो भारत और फ्रांस के बीच जब रफाल डील साइन हुई थी तब उस चीज़ के ऊपर भी सहमति बनी थी कि जो भारत का स्वदेशी Kaveriengine प्रोग्राम है उसमें जो भी गड़बड़ियाँ आ रही है उनको सॉल्व करने में फ्रांस की कंपनी Safran हेल्प प्रोवाइड करेगी, पर Safran के द्वारा ऐसी कोई भी हेल्प भारत को प्रोवाइड नहीं करी गई है। इसके अलावा बात करें तो इन Jet Engine प्रोग्राम डेवलपमेंट में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आईपी राइट। तो आईपी राइट को लेकर बात सिर्फ एक ही देश ने रखी है, वो है ब्रिटेन। तो अमेरिकी की कंपनी जीई के द्वारा भी आईपी राइट को लेकर कोई भी बड़ा डिस्कशन नहीं किया गया है। तो अमेरिकी कंपनी जीई के द्वारा सिर्फ टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के ऊपर ही बात कही गई है। इसके अलावा Safran भी आईपी राइट नहीं देना चाहती है, तो वह लिमिटेड टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के साथ भारत के साथ जॉइंट वेंचर करके Jet Engine को डेवलप करना चाहती है। पर जो ब्रिटेन की कंपनी Rolls Royce है वह पूरी तरह से भारत के साथ टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र भी करेगी। इसके अलावा भारत को आईपी राइट भी देगी। तो कंपनियां हैं जीई और Safran, वो भारत को इसी चीज़ के लिए आईपी राइट नहीं देना चाहती है, क्योंकि अगर भारत को आईपी राइट मिल जाता है तो भारत उन इंजन को अपने हिसाब से मॉडिफाई भी करवा सकता है। इसके अलावा किसी अन्य देश को किसी भी परमिशन के बगैर एक्सपोर्ट भी कर सकता है। और अगर भारत के पास आईपी राइट ही नहीं होंगे तो भारत को अगर उस इंजन को मॉडिफाई भी करवाना होगा तो उस कंपनी से परमिशन लेनी होगी। इसके अलावा एक्सपोर्ट करने के लिए भी उस कंपनी से परमिशन लेनी पड़ती है। तो इसी चीज़ के चलते हुए जो कंपनियां हैं वो आईपी राइट किसी अन्य देश को नहीं देती है। पर अभी फिलहाल ब्रिटेन की company Rolls Royce IP right भी भारत को देना चाहती है, जिसकी वजह से भारत जैसे चाहे मॉडिफाई भी करवा सकता है और किसी अन्य देश को एक्सपोर्ट भी करवा सकता है। ओवरऑल बात करें तो इन तीनों ही ऑफर में जो ब्रिटेन के द्वारा ऑफर दिया गया है वही बेस्ट ऑप्शन है। तो हम अपने अगले वीडियो में यह डिस्कशन करेंगे। तो ब्रिटेन के द्वारा दो अलग-अलग Jet Engine के ऑफर दिए गए हैं, तो इन दोनों ही ऑफर में से भारत के लिए बेस्ट ऑप्शन कौन सा हो सकता है। तो वीडियो अच्छा लगे तो please subscribe my channel and thank you for watching.